नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं आपके साथ शिप्रा झा। देश में संक्रमण का मामला लगातार बढ़ता जा रहा है, ऐसे में Bihar भी पीछे नहीं है। Bihar में भी हर रोज नए संक्रमित मरीज मिल रहे हैं। आज Bihar हेल्थ डिपार्टमेंट की तरफ से पहला कोरोना का अपडेट जारी किया गया है, जिसमें उनासी संक्रमित मरीज मिले हैं और जिसमें सबसे ज़्यादा और अब जो है कुल मरीजों की संख्या छह हज़ार आठ सौ नवासी तक पहुंच चुकी है। सबसे ज़्यादा संक्रमण जो मिला है उसमें जो जिले हैं वो हैं Bihar का अररिया, aurangabad, Begusarai, buxar, jehanabad, लखीसराय, madhepura, madhubani, nalanda, samastipur और siwan शामिल है। इसके साथ ही महत्वपूर्ण बात यह है कि करीब बहुत दिनों के बाद patna में एक साथ छह मामले सामने आए हैं, छह संक्रमित मरीज मिले हैं और वैसे एरिया से मिले हैं जहां पर संक्रमण का मामला नहीं था और अचानक से वैसे जगह से भी संक्रमित मरीज जो है अब मिलने शुरू हो चुके हैं। इसका मतलब ये है कि patna के उन इलाकों में भी कोरोना अपना पांव पसारना शुरू कर चुका है और वैसे इलाकों में भी पहुंचना शुरू हो चुका है संक्रमण का। Bihar में आज अररिया जिले में आठ, Begusarai में छह, bhagalpur में दो, buxar में चार, aurangabad में तीन, jehanabad में आठ, लखीसराय में दस, madhepura में patna में सात सात, madhubani में पाँच, samastipur में छः, siwan में बारह, सारण में दो, rohtas में दो, nalanda में दो और banka में एक मरीज मिले हैं। बता दें कि मंगलवार के दिन Bihar में तीन सौ से अधिक कोरोना से संक्रमित मरीज स्वस्थ होकर अपने घर लौटे। वहीं प्रदेश में अब तक कुल इकतालीस कोरोना पॉजिटिव मरीजों की मौत हो चुकी है। कोरोना का प्रकोप प्रदेश के सभी अड़तीस जिलों में है। वहीं राज्य में पिछले एक महीने में मिलने वाले कोरोना मरीजों में ज्यादातर प्रवासी हैं। मंगलवार को तीन हजार छह सौ सत्तावन सैंपल्स की जांच में एक सौ अड़तालीस रिपोर्ट पॉजिटिव आए थे। राज्य के स्वास्थ्य सचिव लोकेश कुमार सिंह ने बताया कि मंगलवार को छत्तीस जिलों की लैब में तीन हजार छह सौ सत्तावन सैंपल की जांच की गई, जिसमें चार दशमलव शून्य चार प्रतिशत रिपोर्ट पॉजिटिव आई है, यानी एक सौ अड़तालीस नए मरीज मिले हैं। स्वास्थ्य सचिव ने बताया कि कोरोना से ठीक होने वाले की संख्या भी तेजी से बढ़ रही है। पिछले चौबीस घंटे में महामारी से तीन सौ पैंतालीस लोग ठीक हुए हैं। उन्होंने बताया कि अब तक सड़सठ दशमलव आठ पाँच प्रतिशत मरीज कोरोना को पराजित करने में सफल रहे। स्वास्थ्य सचिव के मुताबिक राज्य के कुल संक्रमित छह हजार सात सौ छत्तीस में से चार हजार पाँच सौ इकहत्तर लोग ठीक हुए हैं। अब राज्य में एक्टिव केस की संख्या दो हजार एक सौ अंठानवे रह गई है।